प्रकृति के जीवन विज्ञान, जैविक जीवन शैली विज्ञान के प्रवर्तक एवं प्रशिक्षक ताराचंद बेलजी के बेलजी भाई जैविक कृषि तकनीक पर आज हम चर्चा करेंगे। इस तकनीक के विकास में भारत रत्न नानाजी देशमुख द्वारा स्थापित कृषि विज्ञान केंद्र मझगवां एवं कृषि विज्ञान केंद्र गनीवा, पंतनगर विश्वविद्यालय के doctor Y L Naine, C S A Kanpur विश्वविद्यालय के डॉक्टर रामाश्रय मिश्र, राष्ट्रीय जैविक खेती परियोजना भारत सरकार के क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर अजय राजपूत, हिमाचल प्रदेश सोलन के वैद्य राजेश कपूर जी, मेरे गुरुजी कृषि ऋषि दीपक सचदेव जी और डॉक्टर हर्षद पंडित जी, आप सबका इस तकनीक के निर्माण में जो योगदान रहा है उसके लिए हम आप सबको कृतज्ञता अर्पित करते हैं। इस तकनीक के पांच मौलिक सिद्धांत और पांच मौलिक कार्य हैं जिसके आधार पर फसल उत्पादन किया जाता है। पहला सिद्धांत सुगंधिम पुष्टिवर्धनम है, अर्थात जहां सुगंध होगा वहीं फसलों को शक्ति मिलेगी। दूसरा सिद्धांत जीवो जीवस्य जीवनम है, अर्थात जीवाणुओं द्वारा ही पोषण द्रव्य लेना चाहिए। तीसरा सिद्धांत यम नियम उच्यते इति योगः है, अर्थात यम नियम आहार विहार प्रत्याहार से ही पंच महाभूतों को धारण किया जा सकता है। चौथा सिद्धांत योगः कर्मसु कौशलम है, अर्थात विज्ञान और तकनीकी कुशलता से काम करेंगे तब ही परिणाम प्राप्त होगा। पांचवा सिद्धांत सुशस्या कृषि स्कृधि है, अर्थात शस्य क्रियाओं में शुद्धता से ही कृषि में समृद्धि होती है। इन सिद्धांतों के अनुपालन के लिए बेलजी भाई जैविक खेत में किए गए प्रयोगों के आधार पर पांच मौलिक कार्य तय किए गए हैं। पहला कार्य ऊर्जा परिवर्तन है। मिट्टी, हवा, पानी और बीजों की निगेटिविटी को अग्निहोत्र भस्म से समाप्त करके इनको पॉजिटिव करते हैं। दूसरा कार्य मिट्टी में जीवाणुओं को बढ़ाना है। हम सजीव जल, जीवन द्रव्य, जीवाणु घोल, पंचगव्य घोल बनाकर जीवाणुओं को मिट्टी में बढ़ाते हैं। तीसरा कार्य कृषि भूमि में मांसाहारी जीवाणुओं को बढ़ाना है ताकि शाकाहारी कीटों पर नियंत्रण प्राप्त किया जा सके। चौथा कार्य मिट्टी के अंदर माइकोराइजा कवक को स्थापित करना है। इसे हम खेती का हनुमान कहते हैं, जो दूर दूर से फसल को पानी और पोषण द्रव्य लाकर देता है, जड़ों को बढ़ाता है। पांचवा कार्य कृषि भूमि में कार्बन को बढ़ाना है। इसके लिए हम आच्छादन के बायोमास, कंपोस्ट खाद और हरी खाद का उपयोग करते हैं।
सबसे पहले हम मिट्टी की ऊर्जा की जांच करते हैं। यह जांच ताराचंद बेलजी की पेंडुलम विधि से या वैद्य राजेश कपूर जी की हाथ वाली विधि से कर सकते हैं। वैद्य राजेश कपूर जी की विधि में बाएं हाथ में हमें खेत की मिट्टी को रखना है और दाहिने हाथ को दबाना है। दाहिने हाथ को इस तरह से आपको दबाना है। अगर दाहिने हाथ हमारा दब जाए, हमारे शरीर की ताकत खत्म हो जाए और दाहिना हाथ आराम से दबने लगे तो समझ जाना मिट्टी निगेटिव हो गई है। ऐसी निगेटिव मिट्टी को पॉजिटिव करने के लिए सप्त रंगों को और सप्त ऊर्जा को प्रकट करने वाली अग्निहोत्र को हम घर पर या खेत के मध्य में करते हैं और 12 घंटे बाद इससे प्राप्त हुई राख को अच्छे से पानी में मिलाकर स्प्रे पंप पर डालकर खेतों में स्प्रे करते हैं। पहली, दूसरी, तीसरी जोताई के पूर्व इस तरह से स्प्रे करने से खेत की पूरी मिट्टी पॉजिटिव हो जाती है। इस अग्निहोत्र भस्म को हम वेंचुरी की सहायता से भी सिंचाई के पानी में मिलाकर खेतों में डालते हैं। पॉजिटिव मिट्टी में ही जीवाणुओं का अच्छे से विकास होता है और जड़ें अच्छे से बढ़ पाती हैं। हम डीकम्पोजर के घोल से कंपोस्ट खाद का निर्माण करते हैं। दो ढाई महीने बाद हमारी कंपोस्ट खाद चाय पत्ती की तरह भुरभुरी, बारीक और काली पड़ जाती है। इसमें सौंधी महक आती है। इस खाद को बुआई पूर्व हम खेतों में डालते हैं। सूर्य के सप्त रंगों को अवशोषित करने के लिए गौमूत्र को नीली, पीली और हरी कांच के बॉटल में भरकर धूप में तीन माह तक रखते हैं और इसका एक एम एल प्रति लीटर पानी की दर से फसलों पर स्प्रे करते हैं। पोटास की पूर्ति के लिए हम बिल्व रसायन बनाते हैं और बिल्व रसायन को भी एक एम एल प्रति लीटर पानी की दर से मिलाकर खेतों में स्प्रे करते हैं। खट्टा, मीठा और कड़वा जैव रसायन का भी हम एक एम एल प्रति लीटर पानी की दर से मिलाकर फसलों पर स्प्रे करते हैं। आंवला और छाछ को मिलाकर हम षड्रस भी बनाते हैं। पाँच एम एल प्रति लीटर की दर से इसका स्प्रे करते हैं। ऐसे ही खनिज तत्वों की पूर्ति के लिए हरड़ रसायन भी बनाते हैं और इसे भी दो एम एल प्रति लीटर की दर से फसलों पर स्प्रे करते हैं। ये सब चीज़ें हम कृषि कार्य शुरू होने के तीन महीने पहले से ही बनाकर रखते हैं।
कार्बनिक खाद की पूर्ति के लिए हम हरी खाद को प्राथमिकता देते हैं और इसे पानी चलाकर ट्रैक्टरों से ज़मीन के अंदर गड़ाकर खाद के रूप में परिवर्तित करते हैं। खेती की सामान्य जुताई के लिए हम हल बैल से जुताई को ही प्राथमिकता देते हैं और विशेष ज़रूरत हो तभी हम ट्रैक्टर की जुताई का उपयोग करते हैं। सामान्यतः हम देसी बीजों की उपयोग को प्राथमिकता देते हैं और नर्सरी लगाकर पौधे उखाड़कर कीचड़ मचाकर इसमें धान की रोपाई कर देते हैं। रोपाई करने के पूर्व हम सरसों की खली को कल्चर और अन्य खादों को मिलाकर कीचड़ पर फेंककर और रोपाई कर देते हैं। बेलजी भाई जैविक कृषि तकनीक सुगंधिम पुष्टिवर्धनम के सिद्धांत पर कार्य करती है। हमारे सभी जैविक घोलों में एक विशेष सौंधी महक आती है।
वही सुगंध जो मिट्टी से आती है, ये सुगंध आता है जब एक्टिनोमाइसिटीज मरता है तो उसके मरने से एक सुगंध आता है, वही सुगंध मक्खन से आता है, वही सुगंध मिट्टी से आनी चाहिए, वही सुगंध इससे आनी चाहिए। और ये सुगंध ही है, आप इस सुगंध का अगर आप भी ले रहे हो तो आपका स्वास्थ्य ठीक होगा।
इस तकनीक के मौलिक सिद्धांत और कार्यों से जैव रसायन षडरस और हरी खाद के प्रभाव से फसल का बम्पर उत्पादन जैविक खेती में लेने लगे हैं। हमारी फसलें हरी भरी स्वस्थ रहती हैं, फसलों का बढ़वार बहुत अच्छा होता है। हमारी फसलों को देखकर आंध्र प्रदेश के कुछ जैविक विशेषज्ञों ने क्या कहा, आइए हम उन्हीं की जुबानी सुनते हैं।
So I think this crop is excellent. I have seen many areas, even in Andhra Pradesh and Madhya Pradesh so far.
ji. Ji.
This is the best field I have seen. Uh, the method he has applied SRI, and the growth is uniform, and uh, crop growth is very healthy, and we will definitely get bumper crop.
हाँ हाँ। हाँ
What I
bumper. तो अभी आप देखिए कि केमिकल फार्मिंग में कई तरह की बीमारी आती, इसमें कहीं कोई बीमारी दिख रही है क्या?
no, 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 no nothing. No pest, no diseases.
हाँ हाँ।
Every crop is very healthy.
Okay, thank you.
Excellent. Huh?
Yes mister Ramu, आपको कैसा लगा ये क्रॉप ऑर्गेनिक में कैसा, मतलब इतना बढ़िया आपके यहाँ आंध्रा में कैसा आता है, यहाँ कैसा लगा?
ये सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन में ये जो बोया है धान यहाँ, हमें लग रही है कि ये बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। जो हरी खाद ज्यादा डाला है शुरुआत में, ये भी एक कारण होगा, ज्यादा ग्रीन मैन्यूर है इसमें।
जी। सामान्य ऑर्गेनिक फार्मिंग और चूंकि इन्होंने ये बिल्व रसायन, षडरस, श्री रसायन डाला हुआ है, इसका क्या कुछ इफेक्ट दिख रहा है आपको?
हाँ, नहीं, नहीं देखना है, सिर्फ फसल देखा तो अच्छा लग रही है। Crop looks very healthy and very good.
Thank you.
अच्छा number of tillers are also very good and I expect at least 55 to 60 bags.
Mister Ramu की शुभकामनाएं फलीभूत हुई और हमें 45 क्विंटल प्रति एकड़ धान का उत्पादन प्राप्त हुआ।
उपज का दाना ठोस और वजनदार था। मोटे धान के चावल से हमने पोहा बनाया तो पोहा बहुत मुलायम और स्वादिष्ट प्राप्त हुआ। जैविक खेती से बहुत शानदार उपज और बहुत स्वादिष्ट उपज हम प्राप्त कर सकते हैं। जैविक खेती से केवल मोटी धान की प्रजातियां ही नहीं, बारीक धान की भी प्रजातियों की बहुत अच्छी उपज ली जा सकती है। यह विष्णुभोग धान है, इसमें भी सत्तर से अस्सी तक हमें कंसे प्राप्त हुए। बाली की लंबाई सवा फुट के आसपास थी, 400 से साढ़े चार सौ दाने इसमें हमें प्राप्त हुए हैं। विष्णुभोग की इस फसल को देखकर सिवनी और बालाघाट जिलों के किसानों के क्या प्रतिक्रियाएं वो भी हम सुनते हैं।
और इस धान के खेत पे खड़े हैं सिवनी जिले के छपारा के श्रीपाल जी। श्रीपाल जी, धान की खेती आपने काफी देखी है, पर ये जो जैविक धान है इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी सर। जी। कोई तोड़ नहीं सर, ये सबसे शानदार धान देखने को मिली। अभी तक हमने ऐसी धान नहीं देखे, वरना इस हाइट की देखे और इस हाइट में धान आने के बाद गिर जाएगी, लेकिन ये धान अभी तक गिरी भी नहीं है।
अच्छा अच्छा, अभी आप देखिए इनमें बालियों में कहीं कोई जो पोचापन दिखता है कि बालियों में दाने भरते नहीं हैं, इसमें आप दाने तो कहीं ऐसे दिख नहीं रहे हैं जो पोचे हों।
नहीं, नहीं सर, भरपूर है।
बाली की लंबाई,
बाली की लंबाई बहुत अच्छी है, बहुत ही अच्छी है। कितने रुपए के जी?
सचिन कासल जी, आप तो बालाघाट के हैं और आपने कई तरह की धान की जो है खेती देखी है, इसकी उपज आपको कैसी दिख रही है?
बेलजी भाई, मेरी खुद की सत्तर एकड़ में धान रहती है और मैं बीस साल से ये खेती वगैरह का काम देख रहा हूँ, लेकिन मैंने अपने जीवन में इतनी शानदार धान मैंने अपने जीवन में पहली बार देखी। और जो धान की खेती के विशेषज्ञ माने जाते हैं बालाघाट जिले में, मैंने बालाघाट जिले के किसी भी कृषक को इतनी शानदार फसल लेते अपनी आँखों से तो नहीं देखा। धान के कृषकों को सीख लेना चाहिए कि बिना फर्टिलाइजर के किस प्रकार उम्दा फसल ली जाती है। ये एक बहुत उम्दा उदाहरण है।
तो इस तरह आप देख रहे हैं कि यदि पूर्णतः पूरे मन से यदि हम जो है सजीव जल, जीवन द्रव्य, रस रसायन, भस्म रसायन और षडरस डालें तो धान बहुत शानदार उपज आएगी। इतनी अच्छी खेती रासायनिक खेती करने वालों की भी नहीं आएँगी।
आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।